जय हिंद फ्रेंड्स। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आप सभी ठीक होंगे। तो भाई चलिए 8 नवंबर आपके first shift का यहाँ पे रिव्यू कर लेते हैं। काफ़ी क्वेश्चंस मिले हैं आपके रीजनिंग, मैथ और यहाँ पे इंग्लिश के क्वेश्चंस। तो दोस्तों इस शिफ्ट की यदि बात करें तो भाई आपका जो रीजनिंग है वो इसमें इजी बता रहे हैं, जैसा कि कैंडिडेट ने बताया। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो भाई देखिए इन भाई ने यहाँ पे जो ओम सैनी हैं और ये जो भाई हैं प्रतीक ब्लॉग्स, इन्होंने यहाँ पे रिव्यू शेयर किया है, काफ़ी क्वेश्चन शेयर किए हैं प्रतीक भाई ने, तो बहुत बहुत धन्यवाद भाई का। और यहाँ पे देखिए इन्होंने ये सभी क्वेश्चन शेयर किए हैं और बताए हैं कि जो रीजनिंग आ रही है वो यहाँ पे इस शिफ्ट में ठीक ठाक आई है, यानी इजी लेवल की बता रहे हैं। तो चलिए क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो जीके से आपके यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था कि 2020 में खेल में पद्म भूषण पुरस्कार किसे मिला? तो ये स्पोर्ट्स में मिला था मैरी कॉम को, एमसी मैरी कॉम को। तो एमसी मैरी कॉम इसका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका यहाँ पे बुक दी थी माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ, इसके यहाँ पे ऑथर आपसे पूछा था। तो माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ के ऑथर हैं महात्मा गांधी जी। तो इनकी ये पुस्तक है my experiment with truth. Next यहाँ पे कैपिटल से क्वेश्चन था। तो भाई देखिए पिछली बार यानी जो इंटेक हुए थे उनमें सीएम और गवर्नर से एक क्वेश्चन सभी शिफ्ट में था। इसी प्रकार से इस एग्जाम में यहाँ पे सभी शिफ्ट में एक आपका कैपिटल वाला क्वेश्चन है और कैपिटल यहाँ पे स्टेट वाइज पूछ रहा है। तो असम की राजधानी इसमें पूछी है, असम की राजधानी है दिसपुर। तो दिसपुर करेक्ट आंसर था। एक यहाँ पे कंप्यूटर से रिलेटेड फुल फॉर्म थी, कंप्यूटर की फुल फॉर्म थी C A D. C A D की आपको फुल फॉर्म बतानी थी तो क्या हो जाएगी, computer aided design. Computer aided design C A D की फुल फॉर्म थी। और नॉन वर्बल की क्वेश्चंस जैसा कि भाई ने बताया फाइव क्वेश्चंस थे और क्वेश्चंस इजी लेवल के थे, यानी यहाँ पे मॉडरेट बोल सकते हो, इजी बोल सकते हो, यानी कि हार्ड नहीं थे। जैसा कि पिछले जो प्रीवियस इसके वो एग्जाम हुए हैं उनमें कैंडिडेट्स ने बताया कि नॉन वर्बल के क्वेश्चंस बहुत ही हार्ड आ रहे हैं, लेकिन इस भाई ने बताया कि ईजी लेवल के क्वेश्चंस थे। तो हो सकता है क्वेश्चंस यहाँ पे चेंज कर दिया हो लेवल। तो इंग्लिश की यदि बात करें तो भाई एनेक्सियस का आपको यहाँ पे सिनोनिम पूछा गया था। एनजीएस होता है चिंता, चिंता अवसाद की स्थिति के लिए यूज करते हैं। तो इसके सिनोनिम की बात करें तो वरीड हो जाएगा, चिंतित, ईगर हो जाएगा और फियरफुल, इस, इस सभी इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो डिपेंड करता है ऑप्शन में आपको क्या दिया गया था। तो एक क्वेश्चन आपका था यहाँ पे वर्ड फॉर्मेशन से, वर्ड फॉर्मेशन से भी क्वेश्चन था और एंटोम पूछा गया था। एंटोम क्या था, एंटोम पूछा गया था डेफिनेट का। तो डेफिनेट क्या होता है, निश्चित, श्योर। तो यदि इसके एंटोम की बात करें तो वैग हो जाएगा, धुंधला, अस्पष्ट, एम्बिगस हो जाएगा, अनसर्टेन हो जाएगा। ऑप्शंस में आपको क्या दिया गया था उस पर डिपेंड करता है। तो डेफिनेट का आपसे यहाँ पे एंटोम पूछा गया था। यदि बात करें पैसेज की तो पैसेज पूछा गया था, फाइव क्वेश्चंस थे और इजी पैसेज था, जैसा कि सभी शिफ्ट में देखने को मिल रहा है। इजी टू मॉडरेट यहाँ पे पैसेज आ रहे हैं। और भाई यहाँ पे डिस्ट्रक्शन की आपको वर्ब फॉर्म पूछी गई थी, यहाँ पे वर्ड फॉर्मेशन वाले सेक्शन में। तो डिस्ट्रक्शन होता है विनाश करना, ये क्या है, इसका नाउन फॉर्म है, इसकी जो वर्ब हो जाएगी वो होगी आपकी डिस्ट्रॉय यानी नष्ट करना। तो नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्या थी। करेक्टली स्पेल्ड वर्ड पूछा गया था हंड्रेड, हंड्रेड की आपसे यहाँ पे करेक्टली स्पेल्ड वर्ड पूछी गई थी, तो H U N D R E D इसकी करेक्ट स्पेलिंग हो जाएगी हंड्रेड। तो काफ़ी अच्छा था यहाँ पे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था। तो भाई एक यहाँ पे एरर का क्वेश्चन था और एरर जो थी the police man started firing the crowd. तो देखिए दोस्तों यहाँ पे इसमें जो एरर थी वो आपकी प्रीपोजिशन वाली एरर थी, फायर के साथ यहाँ पे प्रीपोजिशन एट का यूज होगा, फायर एट यानी क्राउड को यहाँ पे फायर नहीं किया, उनको जो गोलियाँ थी उन्हें यहाँ पे फायर किया, तो फायर एट द क्राउड होगा न कि क्राउड। तो यहाँ पे फायर के साथ एट फिक्स प्रीपोजिशन का यूज होगा। और एक क्वेश्चन भाई सभी शिफ्ट में प्रीवियस भी देखने को मिला है, एच सी एफ और एल सी एम से एक क्वेश्चन सभी शिफ्ट में आ रहा है। और एक क्वेश्चन था मैथ का, यहाँ पे क्वेश्चन देख लीजिए, मुझे लगता है कि इस क्वेश्चन में बताने में थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक हुआ है, लेकिन आप क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन था आपका यहाँ पे कि ए और बी, जैसा कि भाई ने यहाँ पे कमेंट किया कि खर्चे का अनुपात यहाँ पे नौ अनुपात दो है और, और यदि वे दो हज़ार रुपये बचाते हैं तो उनकी महीने की आय बताइए। तो ये इनकम्प्लीट लग रहा है, देखिए देखते हैं। और एक क्वेश्चन पूछा गया था आपका यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस से, प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन था, क्वेश्चन नहीं बताया है दोस्त ने, लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था। और क्लॉक से भाई सभी शिफ्टों में एक क्वेश्चन क्लॉक से पूछ रहा है, तो क्लॉक के चैप्टर को आप कंप्लीट करके जाइए यदि आपका यहाँ पे जो इवनिंग वाली शिफ्ट है उसमें एग्जाम होने वाला है तो। और यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन पूछा गया था आपसे प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन था। एक दुकानदार 12.5 के रुपए के किलो के 20 किलो चावल यानी 12.5 के भाव के 20 किलो चावल और 18 रुपए किलो के भाव के 15 किलो चावल को मिलाकर बेचता है तो लाभ प्रतिशत कितना होगा। तो भाई इनमें लाभ प्रतिशत बताना था, यानी एक बार तो आपको इसका सेपरेट वैल्यू निकालनी थी, फिर इसके सेपरेट वैल्यू और फिर इन दोनों की कंबाइंड वैल्यू निकालनी थी एवरेज औसत, और उनमें आपको डिफरेंस करके परसेंटेज बताना था। और यदि ओवरऑल मैथ की बात करें तो भाई मैथ जैसा कि आपने बताया यहाँ पे कैलकुलेटिव आ रही है, मैथ आ रही है आपकी क्या कैलकुलेटिव। और यदि रीजनिंग की बात करें, रीजनिंग की बात करें तो वो आपका यहाँ पे इजी लेवल का इस शिफ्ट में पूछा गया है, जबकि हमें देखने को मिला है कि जो प्रीवियस शिफ्ट पूछी गई है उन सभी में जो रीजनिंग का लेवल है वो आपका हाई रहा है हर शिफ्ट में। लेकिन जैसा कि इस भाई ने बताया हो सकता है मॉडरेट आपका यहाँ पे पूछा गया हो, इस भाई की प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो। और मैथ का कैलकुलेटिव आ रहा है आपका और इंग्लिश मॉडरेट है जैसा कि अभी आपने क्वेश्चंस को देखा। तो भाई ये थे क्वेश्चंस, और यदि आपको और भी क्वेश्चंस मिलते हैं तो कमेंट कीजिए। इवनिंग में आपको यहाँ पे एक सेपरेट वीडियो मिलेगी जिसमें तीनों शिफ्टों के क्वेश्चंस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो भाई यदि आपने यहाँ पे एग्जाम दिया है तो कमेंट करिए सभी क्वेश्चंस।
और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नहीं बोलता हूँ तो भाई आप नहीं करते हो तो भाई चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए हमारे साथ जुड़े रहने के लिए इसी प्रकार हमेशा। और चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना यदि आपने ये एग्ज़ाम दिया हो तो कि ये सभी जो क्वेश्चंस हैं वो ओरिजिनल क्वेश्चंस हैं, किसी भी प्रकार से यहाँ पे फेक क्वेश्चंस किसी भी मतलब बुक से उठा के आपको डायरेक्टली नहीं दिया जा रहा है। आपको यहाँ पे किस, किसी भी प्रकार के इल्यूजन में क्वेश्चंस नहीं हैं, तो सभी ओरिजिनल क्वेश्चंस हैं, एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। तो और भी यदि आपको कोई क्वेश्चंस मिलता है तो कमेंट कीजिए, उनकी यहाँ पे सेपरेट वीडियो आपको शाम को मिल जाएगी। तो दोस्तों जिन सभी दोस्तों का आने वाली शिफ्ट में एग्ज़ाम है, आपकी जो सेकंड शिफ्ट है और जो थर्ड शिफ्ट है, तो उसके लिए सभी को ऑल द बेस्ट. और यदि बात करें मैथ की, आपकी मैथ सेक्शन की और रीजनिंग की बात करें तो भाई इनमें जो क्वेश्चंस आ रहे हैं वो थोड़ी कैलकुलेटिव आ रही हैं हर शिफ्ट में। तो कोशिश कीजिएगा कि यदि कोई क्वेश्चन आपको नहीं आता है तो उस क्वेश्चंस को अटम्प न करें या तो नेगेटिव में जाने से बचें और वहाँ पे डायरेक्टली उस क्वेश्चन को स्किप करके नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप बढ़ो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।